हेलो दोस्तों, मैं सचिन अरोड़ा एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Arora Educator के इस ऑफिशियल यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बढ़िया होंगे। आज के इस सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे IBPS RRB PO clerk computer awareness के टॉप 40 क्वेश्चंस पर। वैसे ही क्वेश्चंस जैसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, सेम वही लेवल का पैटर्न यहां पर रहने वाला है। बेस्ट लेवल के क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करते हैं, क्योंकि computer awareness है तो यहां पर जो पैटर्न होता है कंप्यूटर का वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पर बेस्ड भी होता है। कई सारे क्वेश्चंस आपको ऐसे भी मिलते हैं जो करंट टेक्नोलॉजी के बेसिस पर हैं। साथ ही साथ कुछ पुराने टाइप के क्वेश्चंस भी देखने को मिलते हैं, लेकिन ज्यादातर क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जो एमएस ऑफिस पर बेस्ड है, नेटवर्किंग पर बेस्ड है, ईमेल पर बेस्ड हैं। तो इसका मतलब कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स को अगर आप अच्छे से तैयार करेंगे, जैसे operating system, email, MS Office में MS Word, Excel, PowerPoint, networking, internet, cookies के बारे में, तो अगर आप इन टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ लेते हैं इंक्लूडिंग सॉफ्टवेयर, डेटाबेस, तो यहां पर आप एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। लेकिन यह जरूरी है कि आप एग्जाम के लेवल के अकॉर्डिंग पढ़ें, ना उससे ज्यादा ना उससे कम, एक्यूरेट पढ़ें ताकि आप अपने टाइम को भी सेव कर पाएं और कंप्यूटर में मैक्सिमम स्कोर भी कर पाएं। कंप्यूटर में फेल बहुत सारे कैंडिडेट्स होते हैं, लेकिन आपको पास ही नहीं होना है, आपको यहां पर मैक्सिमम स्कोर करना है। तो टारगेट हमारा क्या है? 35 प्लस स्कोर करने का कंप्यूटर में। तो चलिए आज के सेशन में फिर से एक बार ट्राई करते हैं 35 प्लस स्कोर करने के लिए। मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि आज के सेशन में आपने कितना स्कोर किया है, है ना। आप सभी को बताना है ये कि सर आउट ऑफ 40 हमारा स्कोर ये रहा, जैसे कि आपने डे 1 में शेयर किया था हमारे साथ। चलिए साथ ही साथ हम आपको ये भी बता दें कि वो कैंडिडेट्स जो कि कंप्यूटर को लेकर काफी सीरियस हैं और सोचते हैं कि कंप्यूटर का पेपर कितना भी टफ क्यों ना हो, कितना भी टफ क्यों ना हो, हम यहां पर 35 प्लस स्कोर करेंगे ही करेंगे। और इसके लिए आपको एक बार कॉन्सेप्ट लेवल पर जाकर थोड़ा सा पढ़ना होगा। आप इस कोर्स से कनेक्ट कर सकते हैं जो कि IBPS RRB PO clerk, RBI assistant, state level exams को फोकस करते हुए बनाया गया है। ये कोर्स पूरा सफिशिएंट है IBPS RRB PO clerk चाहे स्केल 1 की बात करें, स्केल 2 की बात करें, नॉर्मल RRB PO clerk की बात करें, इन सभी को लेकर ये कोर्स सफिशिएंट है गाइस। इस कोर्स में आपको टोटल 65 प्लस आवर्स की वीडियोस मिलेंगी, concept wise, MCQ wise, mock test मिलेंगे, पीडीएफ मिलेगी, जिससे कि आप एग्जाम में इसको रिवाइज भी कर सकते हैं with the help of PDF notes. Clear है? तो बिल्कुल अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको Arora Educator एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा गूगल प्ले स्टोर या iOS store की मदद से, और फिर आप इस कोर्स से कनेक्ट कर सकते हैं। किसी भी कंफ्यूजन के रिगार्डिंग दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप करके भी आप अपनी क्वेरी को हमसे पूछ सकते हैं। कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, व्हाट्सएप कर दीजिएगा दिए हुए नंबर पे, रिस्पॉन्स आपको जरूर मिलेगा। वैलिडिटी कितनी रहने वाली है इस कोर्स की? 12 months from the date of purchase. ये कोर्स पूरा रिकॉर्डेड कोर्स है, लाइव क्लासेस ओवर हो चुकी हैं। यहां पर अब आपको कंप्लीट रिकॉर्डेड सेशंस मिलेंगे, जहां आप एक दिन में 3-3 4-4 वीडियोस को देखकर अपने कोर्स को समय से पहले एंड कर सकते हैं। एग्जामिनेशन के टाइम पर एक बार रिवीजन करके बढ़िया तरीके से स्कोर करेंगे डेफिनेटली। तो चलिए आज के सेशन में बेस्ट 40 क्वेश्चंस देखते हैं और देखते हैं कि आप कितना स्कोर कर पाते हैं आज के सेशन में। ये पर्टिकुलर क्वेश्चन था जो हमने प्रीवियस सेशन में आपसे पूछा था क्वेश्चन ऑफ the day के फॉर्मेट में, और बहुत सारे कैंडिडेट्स ने सही आंसर दिया है। क्वेश्चन क्या था? Dash topology is highly expensive. ऐसी कौन सी टोपोलॉजी है जो बहुत महंगी होती है? ये महंगी भी है और टिकाऊ भी है, यानी रिलायबल भी है और एक्सपेंसिव भी है। बिल्कुल सही, this technology is called as mesh topology. Highly expensive topology का नाम है मैश। ये रिलायबल भी है, सबसे भरोसेमंद भी है, ज्यादातर ऑटोमेशन के लिए इस्तेमाल की जाने वाली टोपोलॉजी भी मैश टोपोलॉजी ही कहलाती है। तो यहां से एग्जाम में आंसर बनता जरूर है, कोई ना कोई क्वेश्चन मैश टोपोलॉजी से जरूर मिलता है एग्जामिनेशन में। तो चलिए आज के सेशन में बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। बताइए answer. Android 14 was announced in an Android blog on 8th February 2023. What is the name of Android 14? Android 14 की घोषणा 8 फरवरी 2023 को एंड्रॉयड ब्लॉग में की गई थी। एंड्रॉयड 14 का नाम क्या है? अभी एंड्रॉयड 14 बहुत सारे मोबाइल्स में नहीं आया है, ये टेस्टिंग फेज में है, अनाउंस जरूर हो चुका था इसके बारे में एंड्रॉयड के ब्लॉग में 8 फरवरी 2023 को। तो आपको बताना है इसका नाम क्या है guys. Upside down cake, cupcake, tiramisu, snow cone या फिर रेड वेलवेट।
Absolutely, and the correct answer is Android 14 is called upside down cake, यानी option number 1 is the valid one. Android 13 जिसका नाम था टिरामिसू, है ना, ये भी याद रखिएगा कि एंड्रॉइड 13 क्या है, that is tiramisu. Android 14 क्या है, that is upside down cake. जितने भी एंड्रॉइड के वर्जन हैं ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर में होते हैं, A B C D E F G H इस तरीके से। और साथ ही साथ जितने भी एंड्रॉइड के वर्जन हैं वो सब डेजर्ट्स के नाम यानी स्वीट डिशेस के नाम पर होते हैं। Next, which of these MS Office product is an upgrade of Microsoft Skype for Business? इनमें से कौन सा MS Office उत्पाद माइक्रोसॉफ्ट के स्काइप फॉर बिजनेस का अपग्रेड है? MS Office का बहुत पहले आपने सुना होगा नाम स्काइप फॉर बिजनेस या माइक्रोसॉफ्ट स्काइप, जो जिस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए किया जाता था, मीटिंग्स होती थी तो स्काइप पर होती थी। लेकिन माइक्रोसॉफ्ट ने हाल ही में स्काइप फॉर बिजनेस सॉफ्टवेयर को अपग्रेड किया है, किसमें नया नाम दिया है, that is called Microsoft Team. तो अब स्काइप फॉर बिजनेस भी है और माइक्रोसॉफ्ट का टीम भी है जिसके through video conferencing meetings conduct की जाती हैं। Next, which of the following file system is employed by Windows 8, 10, 11 for managing files on hard disk? Hard disk पर फाइलों को प्रबंधन यानी मैनेजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से विंडोज 8, 10 और 11 द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा फाइल सिस्टम नियोजित किया गया है? यानी यहां पर बात हो रही है किसकी, फाइल सिस्टम के बारे में और लेटेस्ट विंडोज के बारे में, यानी विंडोज 8, विंडोज 10, विंडोज 11, इन सब में जो फाइल सिस्टम सपोर्ट करता है वो है NTFS, that is stands for new technology file system, यानी करेक्ट आंसर होगा option number 4। Very good. Next बताइए क्वेश्चन नंबर 4 इसका answer guys. Dash is an artificial intelligence chatbot developed by San Francisco based startup OpenAI. San Francisco स्थित स्टार्टअप ओपन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस द्वारा विकसित एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट है, इसका नाम बताइए। Sophia, Bard, chat GPT, Fred या फिर ऑल ऑफ these.
Absolutely true and the correct answer is ChatGPT। बहुत फेमस है, याद रखिएगा कि चैट जीपीटी क्या है, एक artificial intelligence AI based chat bot है जिसको डेवलप किया गया है किसके द्वारा? सैन फ्रांसिस्को जो स्टार्टअप कंपनी है ओपन एआई के रिस्पेक्ट में ओपन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बनाने वाली, that is ChatGPT. यहां पर एग्जाम में यह भी पूछा जा सकता है कि चैट जीपीटी की फुल फॉर्म क्या है। Answer is chat generative pre trained transformer. Chat generative pre trained transformer, that is called ChatGPT. Next, which function will be used to enter current time in a worksheet cell? ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है MS Excel से और कह रहा है MS Excel में जो वर्कशीट की सेल होती हैं उसमें वर्तमान समय दर्ज करने के लिए किस फंक्शन का उपयोग किया जाता है? करंट टाइम को इंसर्ट करने के लिए now function का यूज करते हैं करंट टाइम को इंसर्ट करने के लिए। So correct answer is now function. Today function का यूज करते हैं करंट डेट के लिए, जबकि now function का यूज करते हैं करंट डेट और टाइम को इंसर्ट करने के लिए। इन दोनों में से भी एक क्वेश्चन जरूर आता है, या तो एग्जाम में करंट डेट पूछ लेते हैं या करंट डेट और टाइम दोनों पूछ लेते हैं। तो याद रखिएगा डेट और टाइम के केस में नाउ होगा और डेट के केस में टुडे फंक्शन होगा। Next, which of the following in MS PowerPoint 365 will not advance the slide in a slide show view? क्या रहा है MS PowerPoint 365 में निम्न में से कौन सा स्लाइड शो व्यू में स्लाइड्स को आगे नहीं बढ़ाएगा? स्लाइड शो में हम क्या करते हैं, स्लाइड्स को आगे बढ़ाते जाते हैं, है ना। जैसे ये हमने पीछे बढ़ाया, ये हमने आगे बढ़ाया, तो ये स्लाइड शो व्यू है। आगे बढ़ाने के लिए हम किसका यूज करते हैं? हम स्पेस बार का यूज कर सकते हैं, हम एंटर की का यूज कर सकते हैं, हम माउस बटन का यूज कर सकते हैं। लेकिन यहां पर पूछ रहा था किसका यूज नहीं करते हैं, एस्केप की का यूज नहीं करते हैं स्लाइड्स को आगे बढ़ाने के लिए। तो करेक्ट आंसर क्या होगा guys? Escape key is not used to advance the slide in the slide show view. Very good.
The active cell is M10। कह रहा है MS Excel में एक एक्टिव सेल है M10 के नाम से। If you press the enter key, अगर हम एंटर की प्रेस करते हैं then you will reach at dash, तो हम किस पर पहुंच जाएंगे? M2 M10 cell पर हम हैं, अगर हम एंटर प्रेस करते हैं तो M11 पर पहुंच जाएंगे, यानी करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number 2 M11। Is that clear to everyone guys? Very good. Next, a video consist of sequence of, कह रहा है एक वीडियो में अनुक्रम होता है, सीक्वेंस होता है किसका? फ्रेम्स का, सिग्नल्स का, पैकेट्स का, स्लॉट्स का, या ऑल ऑफ these, यानी इन सभी का। तो वीडियोस किसके कलेक्शन से मिलके बनी होती है, वीडियोस में किसका सीक्वेंस होता है, ये आपको बताना है। बिल्कुल सही करेक्ट आंसर होगा frames. A video consist of a sequence of frames. So the correct answer is option number 8। Next question 9 पढ़िए और बताइए इसका आंसर गाइस। ये तो बहुत फेमस क्वेश्चन है, अगर आपने आईबीपीएस के प्रीवियस ईयर के पेपर दिए हैं तो आपको इस तरीके का क्वेश्चन जरूर देखने को मिला होगा। बताइए, dash gets propagated through network and technologies like SMS, Bluetooth, wireless medium, USB and infrared to affect mobile phones. कह रहा है डैश मोबाइल फोन को प्रभावित करने के लिए SMS, Bluetooth, wireless माध्यम, USB और इंफ्रारेड जैसे नेटवर्क और तकनीकों के माध्यम से प्रचारित किया जाता है। प्रोपोगेट का मतलब फैलाना। हम किससे प्रोपोगेट करते हैं, नेटवर्क में क्या चीज फैलती है बहुत तेजी के साथ? मैलवेयर, वायरस। तो यानी यहां पर करेक्ट आंसर क्या होगा guys? Malware is the correct one. Malware propagate होता है, फैलता है नेटवर्क में, किसके थ्रू? एसएमएस के थ्रू, ब्लूटूथ के थ्रू, वायरलेस वाईफाई के थ्रू, यूएसबी यानी पेन ड्राइव के थ्रू, या इंफ्रारेड मीडियम्स के through. Very good. Which among the following is not an open source operating system? निम्न में से कौन सा ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? ओपन सोर्स का मतलब एक ऐसा प्लेटफॉर्म, एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है और जिसमें एडिटिंग भी पॉसिबल है, जिसमें बदलाव भी पॉसिबल है, उसे बोलते हैं ओपन सोर्स।
यूब्यूंटू ओपन सोर्स है लाइनक्स का। विंडोज ये ओपन सोर्स नहीं है, ये पेड है, ये फ्री नहीं है। तो करेक्ट आंसर होगा विंडोज, जबकि ड्रूपल, लाइनक्स, फेडोरा ये सब हमारे फ्री ऑफ कॉस्ट है। Windows is a paid one, that is not a free of cost, so that is not an open source operating system. Very good. Moving Pictures Expert Group MPEG, कई बार MP4 के नाम से भी जानते हैं, is used to compress. Moving Picture Expert Group MPEG का प्रयोग किसको कॉम्प्रेस करने के लिए किया जाता है? वीडियोस को कॉम्प्रेस करने के लिए किया जाता है MPEG का यूज। तो करेक्ट आंसर बनेगा that is option number 4, videos. Next, which of the following is an example of open source software? निम्नलिखित में से कौन सा ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर का उदाहरण है? तो अभी हम लोगों ने इसी तरीके के क्वेश्चन को देखा था कि कौन सा नहीं है। अब आपको बताना है कौन सा ओपन सोर्स है। Adobe Photoshop, Microsoft Word, LibreOffice, Skype या all of these. Correct answer है लिब्रा ऑफिस। ये ओपन सोर्स है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है और इसमें एडिटिंग यानी बदलाव यानी मॉडिफिकेशन भी पॉसिबल है। लिब्रा ऑफिस। MS office क्योंकि पेड है और MS office का alternative that is LibreOffice. Clear है? Very good. Which among the following are the best tool for fixing the error? निम्न में से कौन सा सबसे अच्छा उपकरण है त्रुटियों को ठीक करने के लिए? तो अगर हम बात करें एरर्स की, तो एरर्स को रिमूव करने के लिए, एरर्स को फिक्स करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? F disk, scan disk, check disk, fix disk या नन ऑफ these? बताइएगा। बिल्कुल सही, and the correct answer is scan disk का यूज करते हैं। अगर हमारी हार्ड डिस्क में कोई एरर आ जाती है तो हम क्या करते हैं, उस हार्ड डिस्क को स्कैन करते हैं। स्कैन करने पर जो भी हमारे पास वायरस होते हैं उस डिस्क में वो डिस्प्ले हो जाते हैं एंटीवायरस के द्वारा। एंटीवायरस उनको क्या करता है, डीबग करता है, उनको हटाता है, उनको क्लियर करता है और सिस्टम की परफॉर्मेंस को इंक्रीज करता है। तभी तो एंटीवायरस को हम यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में रखते हैं, क्योंकि यूटिलिटी सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो सिस्टम की परफॉर्मेंस को इंक्रीज करते हैं, है ना, जैसे antivirus. If you want to share a document and you want people to just see it and not edit it, then who should you use? कह रहा है यदि आप एक दस्तावेज साझा करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि लोग इसे देखें और इसे संपादित ना करें, मतलब इसमें एडिटिंग ना करें, तो कौन क्या आपको उपयोग करना चाहिए? तो यहां पर आपको किस प्लेटफॉर्म का यूज करना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि कोई इसमें एडिट ना कर पाए, कोई चेंज ना कर पाए, that is called PDF। PDF files में कोई एडिटिंग पॉसिबल नहीं है नॉर्मली, लेकिन हाँ एडोब रीडर की मदद से, एडोब एडिटर की मदद से आप वहां पर चेंजेस जरूर कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मली नहीं कर पाएंगे। तो पीडीएफ की फुल फॉर्म यहां पर क्या है? Portable document format. इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जाती है, that is portable document format. तो आपको याद क्या रखना है, एक ऐसी फाइल जिसको आप शेयर करते हैं लेकिन जिसमें आप एडिटिंग नहीं कर सकते, that is called PDF file. Next, which of the following is true for HTTP protocol? निम्न में से कौन सा हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल के लिए बिल्कुल वैलिड है, बिल्कुल सही है? Stateless protocol, stateful protocol, connectionless protocol, connection oriented protocol या नन ऑफ these. तो HTTP कैसी प्रोटोकॉल है? जो करंट स्टेट लेस होती है, यानी वो स्टेट को मैनेज नहीं करती है। हर एक रिक्वेस्ट HTTP के लिए एक नई रिक्वेस्ट होती है। तो करेक्ट आंसर होगा this is stateless protocol. Suppose करिए कि कुछ भी सर्च किया HTTP के थ्रू, तो उसका रिकॉर्ड मेंटेन नहीं करती है। HTTP किसी भी रिकॉर्ड को मेंटेन नहीं करती, that's why it is called stateless protocol. समझ में आया? स्टेटफुल प्रोटोकॉल वो प्रोटोकॉल्स होती हैं जो प्रीवियस रिकॉर्ड को मेंटेन करते हुए चलती हैं, उन्हें बोलते हैं स्टेटफुल प्रोटोकॉल। कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल कौन सी होती है? कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल में आपकी आती है UDP, user datagram protocol, IP, internet protocol. Connection oriented protocol कौन सी होती है? TCP, transmission control protocol is the connection oriented protocol. समझ में आया? अब एक बार यह भी देखिएगा कि स्टेटलेस प्रोटोकॉल कौन कौन सी है और स्टेटफुल प्रोटोकॉल कौन कौन सी है। स्टेटलेस जो रिकॉर्ड मेंटेन नहीं करती वो है आपकी HTTP, DNS domain name system, UDP user datagram protocol. तो ये सारी आपकी स्टेटलेस प्रोटोकॉल में आएंगी। समझ में आ गया गाइस? वहीं स्टेटफुल प्रोटोकॉल में आपकी कौन सी आएगी? जो कनेक्शन को मेंटेन करती है और स्टोर करके रखती है प्रीवियस रिजल्ट को। यहां आएगा आपका TCP, telnet और FTP। Clear है? Next, which of the following is not a search engine? इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? सफारी, याहू, गूगल, डकडकगो या ऑल ऑफ these? बताइए।
कौन सा सर्च इंजन नहीं है? सफारी, एप्पल के ब्राउजर का नाम है सफारी, ये तो ब्राउजर है। याहू, गूगल, डकडकगो, ये हमारे सर्च इंजन है। तो आंसर हमें मिल चुका है that is Safari is not a search engine, है ना, it is a browser of Google company. DuckDuckGo के बारे में हम आपको बता दें, ये सबसे सिक्योर सर्च इंजन भी माना जाता है। तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि सबसे सिक्योर सर्च इंजन कौन सा है, तो आंसर होगा DuckDuckGo. Next, in MS Excel 365 spreadsheet data can be sorted using. MS Excel 365 spreadsheet में डेटा को किसके उपयोग करके सॉर्ट किया जाता है? सॉर्ट का मतलब असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर। तो MS Excel जो कि एक स्प्रेडशीट है, यहां पर डेटा को असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर में करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? फिल्टर का, एरे फंक्शन का, लुकअप फंक्शन का, ऑपरेटर फंक्शन या none of these. Correct answer है फिल्टर करके हम डेटा को असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर लेते हैं। तो करेक्ट आंसर बनेगा that is filter function. Is that clear to everyone? तो स्प्रेडशीट में डेटा को सॉर्ट यानी फिल्टर करने के लिए, असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में मेंटेन करने के लिए फिल्टर फंक्शन का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट, बताइए इसका आंसर क्या होगा? क्या रहा है, using MS PowerPoint 365 which layout will you use to display the hierarchy of employees in your company? क्या रहा है, पावर पॉइंट 365 का इस्तेमाल करते हुए ऐसा कौन सा लेआउट है जो आपको एम्प्लॉइज की हायरार्की शो करेगा कंपनी में। कंपनी में एम्प्लॉइज की हायरार्की शो करने के लिए, है ना, जैसे एमडी हो गया, सीईओ हो गया, एम्प्लॉइज हो गए, उनकी हायरार्की को शो करने के लिए किसका यूज करते हैं? ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट का। यानी करेक्ट आंसर होगा option number 4, organisational chart. इसकी मदद से हेड ऑफ the company, फिर इसके बाद जो भी फर्दर डिस्ट्रीब्यूशन है हायरार्कीज का एम्प्लॉइज के डेजिग्नेशन के अकॉर्डिंग हम इस तरीके से अरेंज कर देंगे, है ना, ट्री लाइक स्ट्रक्चर के फॉर्मेट में। Next, convert the hexadecimal number 5A to binary. Hexadecimal से बाइनरी में कन्वर्जन काफी बार पूछा गया है आईबीपीएस के एग्जाम में, इस बार भी आ सकता है। हेक्साडेसिमल संख्या 5A को बाइनरी में कैसे बदले?
5 डेसिमल है, इसका बाइनरी निकाल लीजिए। ए का मतलब होता है 10, 10 एक डेसिमल है, इसका बाइनरी निकाल लीजिए। तो 5 और ए को अलग अलग कर दीजिए, 5 को मानिए डेसिमल, ए को मानिए 10, और इनको अलग अलग सॉल्व करिए, जो आए उसको मिलाकर लिख दीजिए, वो हो जाएगा आपका आंसर। अब यहां पर डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्जन आपको आना चाहिए, कैसे करेंगे आइए देख लेते हैं। तो that will be the correct one, ये होगा आपका करेक्ट आंसर गाइस। कैसे किया? सबसे पहले हमने 5 लिखा, 5 का मतलब क्या है? 1 2 4 8। हेक्साडेसिमल में हमेशा 4 4 के पेयर बनाते हैं। कितने के पेयर्स बनते हैं? 4 के। अब 1 1 का डबल 2, 2 का डबल 4, 4 का डबल 8, ये हमने लिख दिया, 4 के पेयर बने। अब इसमें से किसको जोड़ें कि 5 आ जाए, किसको प्लस करें कि 5 आ जाए? तो आपने कहा सर 4 और 1 को प्लस करने पर 5 आएगा, तो 4 और 1 की जगह पर 1 1 लिख देंगे, बाकी जगह पर 0 0 लिख देंगे, तो क्या मिल गया? 0 1 0 1। अब इसके बाद दिया है ए, ए का मतलब होता है 10। फिर से हमने क्या किया, 1 1 का डबल 2, 2 का डबल 4, 4 का डबल 8, 4 का सेट बनाया। किसको प्लस करें कि 10 आ जाए? तो आपने कहा सर 8 और 2 को प्लस करने पर 10 आ जाएगा, तो हमने कहा 8 और 2 की प्लेस पर 1 रखेंगे और बाकी प्लेस पर 0 रखेंगे। तो 8 और 2 पर हमने क्या रखा गाइस? 1 1, क्योंकि इनको जोड़ने पर क्या आया 10, और बाकी जगह पर कर दिया 0 0। इसको एक साथ कंबाइन किया तो हमें क्या मिल गया? 0 1 0 1 1 0 1 0, that is the correct answer. अब लेफ्ट हैंड साइड में हम चाहें तो कितने भी जीरो लगा सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना। यानी आंसर हमारे पास आ चुका है 0 1 0 1 1 0 1 0। समझ में आ गया कि कैसे हमने हेक्साडेसिमल नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट किया। सबसे पहले 5 और ए को अलग अलग किया, 5 को 4 4 के सेट में डिवाइड किया, 1 2 4 8 1 2 4 8 करके, किसको प्लस करने पर ये नंबर आएगा, है ना, उसको हमने 1 1 के नीचे रखा यानी 1 लिखा और बाकी जगह पे 0 लिखा। ऐसे ही हमने ए के साथ में भी किया और इन नंबर्स को साथ में लिखकर रख दिया, है ना। तो that will be the answer. समझ में आ गया कितना आसान था। तो बस तरीका आपको पता होगा तो एग्जाम में आप डेफिनेटली क्वेश्चन को कर पाएंगे। Next, SSL, secure socket layer, a protocol developed by. Secure socket layer किसके द्वारा विकसित एक प्रोटोकॉल है?
SSL क्या है? ये हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, ये हमें एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता है और ये सर्टिफिकेट होता है कि हमारी वेबसाइट पूरे तरीके से सिक्योर है। इसके लिए हमें वेबसाइट से, हमें डोमेन से SSL certificate लेना होता है। तो SSL किस कंपनी का प्रोडक्ट है गाइस, किसने बनाया है इसको? आंसर है नेटस्केप के द्वारा developed. So answer is Netscape. Correct answer is option number 3। Next, dash is a cryptographic protocol designed to provide communication security over a computer network. Dash एक क्रिप्टोग्राफिक प्रोटोकॉल है जिसे कंप्यूटर नेटवर्क पर संचार सुरक्षा प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। क्या होगा इसका आंसर? क्रिप्टोग्राफिक प्रोटोकॉल, क्रिप्टोग्राफी का मतलब इनकोडिंग डिकोडिंग, उसमें कुछ इनकोडिंग की गई होगी, कुछ इंक्रिप्शन किया गया होगा, डिक्रिप्शन किया गया होगा, जिसको हम बोलते हैं क्रिप्टोग्राफी। तो क्रिप्टोग्राफिक प्रोटोकॉल इसमें कौन सी है, सिक्योरिटी के लिए यूज की जाती है, that is TLS। SSL protocol का बड़ा भाई that is called TLS, transport layer security. यही है क्रिप्टोग्राफिक प्रोटोकॉल जो डिजाइन की जाती है to provide communication security over a computer network. Clear है? Next, the term internet of things was coined in dash by the computer scientist dash. Computer वैज्ञानिक डैश द्वारा IoT यानी इंटरनेट ऑफ थिंग्स शब्द को डैश में बनाया गया। कब ये स्टैब्लिश हुआ और किसके द्वारा स्टैब्लिश हुआ? आंसर है IoT। ये कॉन्सेप्ट दिया केविन एस्टॉन ने, और ये कॉन्सेप्ट कब दिया? 1999 यानी 1999 में। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3। IoT क्या है, आइए इसके बारे में जानते हैं। IoT का मतलब जैसे स्मार्ट वॉच, स्मार्ट वॉच की मदद से हम ये भी काउंट कर सकते हैं कि हमने कितने स्टेप्स चले, हमने कितनी कैलोरी बर्न करी। अलार्म सेट होता है, उसमें अलार्म का भी काम वो कर सकता है, एज वेल एज वो हमारे फिटनेस ट्रैकर के रूप में भी काम कर सकता है। तो जो स्मार्ट वॉचेज हैं वो क्या हैं? IoT हैं, क्योंकि उनको इंटरनेट से कनेक्ट कर दिया गया, मोबाइल से कनेक्ट कर दिया गया, हमारे स्मार्ट डिवाइसेस से कनेक्ट कर दिया गया, that is called IoT। IoT का एक ऐसा कॉन्सेप्ट है कि जितने भी ऑब्जेक्ट हैं, जैसे घर में फ्रिज है, वॉशिंग मशीन है, एसी है, इन सबको इंटरनेट से कनेक्ट कर देना ताकि हर एक चीज ऑटोमेटिक काम करे।
है ना। इस पर धीरे धीरे काम चल रहा है। जैसे आप देखते हैं कि आजकल फैंस रिमोट से ऑन हो जाते हैं, है ना, ये भी एक पार्ट है आईओटी का। लाइट्स जैसे ही आप अपने घर से बाहर जाएं ऑटोमेटिक ऑफ हो जाए, ये भी क्या है, आईओटी है एक तरीके का, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, जो ऑटोमेटेड तरीके से इंटरनेट से कनेक्ट होकर काम करे, that is called IoT. Very good. Using the cell address $A4 within a formula in Excel means it is a. Excel में अगर कहीं पर भी हम डॉलर का इस्तेमाल करते हैं, इसका मतलब सेल रेफरेंसिंग होता है। क्या होता है guys? That is called cell referencing. कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि एक्सेल में सेल रेफरेंसिंग को किस सिंबल से डिनोट करते हैं, तो आंसर है डॉलर से। सेल रेफरेंसिंग आपकी तीन तरीके की होती है एमएस एक्सेल में, एक रिलेटिव, एक एब्सोल्यूट और एक मिक्स्ड। रिलेटिव, एब्सोल्यूट और मिक्स्ड। मिक्स्ड की पहचान क्या होती है कि एक डॉलर लगा होता है या तो रो से पहले या कॉलम से पहले। तो हमें यहां पर एक डॉलर दिख रहा है, इसका मतलब ये मिक्स्ड सेल रेफरेंस है। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1। अगर $A $4 होता, रो और कॉलम दोनों से पहले डॉलर होता, तो इसका मतलब यहां पर हम लोग बात कर रहे होते किसकी, एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस की, क्योंकि एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस वो सेल रेफरेंस है जो रो और कॉलम दोनों से पहले डॉलर का साइन यूज करता है। डॉलर का साइन का मतलब है रो या कॉलम को फिक्स करना। रो को फिक्स करने के लिए रो से पहले डॉलर लगा देते हैं, कॉलम को फिक्स करने के लिए कॉलम से पहले डॉलर लगा देते हैं। तो डॉलर का मतलब होता है रो या कॉलम को फिक्स कर देना। समझ में आया? Great. Next, in browser total dash cookies are allowed. कह रहा है ब्राउजर में कुल कितनी कुकीज की अनुमति होती है? 100, 200, 300, 400 या नन ऑफ these. Cookies का काम क्या होता है वेबसाइट पर? वेबसाइट पर जितने भी कस्टमर आ रहे हैं, जितने भी लोग वेबसाइट पर विजिट कर रहे हैं, उनकी स्टैटिस्टिक्स को मेंटेन करना कि कोई कस्टमर कब उस वेबसाइट पर आया, कितनी देर रुका, उसने क्या क्या खरीदा, इसकी सारी रिकॉर्ड कहां पर मेंटेन होता है? कुकीज पर। तो यूजर के रिकॉर्ड को मेंटेन करने के लिए वेबसाइट के रिस्पेक्ट में कुकीज का यूज किया जाता है। और टोटल कितनी कुकीज यूज होती हैं ब्राउजर में? 300 total cookies are used in the browser.
अब एग्जाम में यह भी क्वेश्चन आता है कि कुकीज किस फॉर्मेट में होती है, तो कुकीज हमेशा टेक्स्ट फाइल के फॉर्मेट में होती हैं। किस फॉर्मेट में? टेक्स्ट फाइल में। सेंड कौन करता है कुकीज को? सर्वर। सेंड करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी सर्वर की होती है। स्टोर कौन करता है कुकीज को? क्लाइंट यानी ब्राउजर। ब्राउजर पर यह स्टोर होती हैं, क्लाइंट पर यह स्टोर होती हैं। सेंड करता है सर्वर और होती हैं ये टेक्स्ट फाइल में। 300 कुकीज ब्राउजर में होती हैं। इतनी चीजें समझ में आई? Very good. Each cookie can hold up to dash KB data. कह रहा है हर एक कुकी कितना डेटा स्टोर करके रख सकती है? 2 KB, 1 KB, 4 KB, 3 KB या नन ऑफ these. Answer है कुकीज मैक्सिमम 4 KB data को होल्ड करके रख सकती हैं एक टाइम पर। कितना? That is 4 KB कहें या 4096 बाइट कहें, बात एक ही है, क्योंकि 1 KB is equals to 1024 byte, तो 4 KB is lump sum लगभग 4096 byte. Clear? Very good. Zigbee is based on which of the following standard? कह रहा है जिग्बी निम्नलिखित में से किस मानक पर आधारित है? ये जिग्बी क्या है? ब्लूटूथ से बेटर टेक्नोलॉजी है जिग्बी। होम ऑटोमेशन के लिए ज्यादातर अप्लायंसेस को आपस में कनेक्ट करने के लिए शॉर्ट डिस्टेंस के फॉर्म में जिग्बी टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है, जो ब्लूटूथ के कंपैरिजन में काफी लाइट वेट है, हल्की प्रोटोकॉल मानी जाती है। तो जिग्बी का जो IEEE standard है वो है IEEE 80.15.4, that is option number 2 will be the valid one. So correct answer होगा this one. Clear? Very good. In Excel how many characters can be typed in a single cell? Excel में बहुत सारी सेल्स होती हैं, there are so many cells in the Excel sheet. उन सेल में, एक सेल में मैक्सिमम कितने कैरेक्टर्स टाइप किए जा सकते हैं? How many maximum characters can be type in a single cell? Answer is 32767। Maximum characters कितने टाइप किए जा सकते हैं? So the answer is 32767 characters. इससे ज्यादा एक सेल में कैरेक्टर्स को टाइप करने की परमिशन नहीं होती है। Getting the point? Very good.
What type of parallel port was used in Apple computer? Apple के कंप्यूटर्स में किस प्रकार के पैरेलल पोर्ट का उपयोग किया जाता है? बहुत फेमस है और एप्पल के कंप्यूटर्स में ये पोर्ट बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। एग्जाम में यह भी पूछा जाता है कि ये पोर्ट किस कंपनी के द्वारा डेवलप किया गया है, तो आंसर होगा एप्पल। इस पोर्ट का नाम बताइए, that is SCSI port, यानी जिसे बोलते हैं small computer system interface port. SCSI means small computer system interface port. Next, dash is a communication protocol. ये एक कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है used to find the MAC address, जिसका इस्तेमाल मीडिया एक्सेस एड्रेस को फाइंड करने के लिए किया जाता है of a device from its IP address. क्या रहा है, आपको मैक एड्रेस फाइंड करना है, आईपी एड्रेस दिया हुआ है, कौन सी प्रोटोकॉल के थ्रू आप ये काम कर पाएंगे? आंसर है ARP, address resolution protocol का काम होता है to find the MAC address. So the correct answer is address resolution protocol. याद रखिएगा ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आता है। अगर फाइंड the Mac address है तो आंसर ARP होगा, अगर क्वेश्चन में फाइंड the IP address है तो आंसर RARP होगा, reverse address resolution protocol. Clear है? Great. Next, the number of characters that can be represented in ASCII 8R. ASCII मतलब American Standard Code for Information Interchange. ये दो तरीके का होता है, एक ASCII 7 और एक ASCII 8। ASCII 8 total कितने कैरेक्टर्स को स्टोर करता है, कितने कैरेक्टर्स को रिप्रेजेंट करता है, तो आंसर है 256 कैरेक्टर्स, जबकि ASCII 7 128 characters को रिप्रेजेंट करता है। तो यहां पर आंसर होगा 256 characters for ASCII 8। The size of commonly used floppy disk is, आमतौर पर प्रयोग किए जाने वाले फ्लॉपी डिस्क का आकार क्या होता है? जो कॉमन यूज वाली फ्लॉपी डिस्क है, आजकल तो फ्लॉपी डिस्क का यूज होता नहीं, लेकिन पहले के समय में फ्लॉपी डिस्क का यूज किया जाता था, जो ए ड्राइव और बी ड्राइव के फॉर्मेट में शो होती थी और जिनका बाय डिफॉल्ट जो कॉमन साइज था that is 3.5 inch, यानी 3.5 इंच की बाय डिफॉल्ट फ्लॉपी डिस्क देखने को मिलती थी, जो कि एक तरीके की मैग्नेटिक डिस्क है। फ्लॉपी डिस्क और हार्ड डिस्क ये दोनों ही मैग्नेटिक डिस्क के एग्जाम्पल हैं, जबकि CD, DVD, Blu-ray disc, holographic versatile disc, ये सब आपके ऑप्टिकल डिस्क के एग्जाम्पल हैं। तो ऑप्टिकल डिस्क में कौन कौन सी आएंगी? सीडी आ जाएगी, डीवीडी आ जाएगी, ब्लू रे डिस्क आ जाएगी हाई स्टोरेज कैपेसिटी के साथ, या फिर होलोग्राफिक वर्सेटाइल डिस्क भी, HVD भी आ सकती है। Next, which of the following shortcut is used to insert a note in a cell in MS Excel 365? MS Office 365 में MS Word, MS Excel, MS PowerPoint 365 आते हैं। तो MS Excel 365 में अगर हमें नोट लिखना है सेल के साथ, तो कौन सी शॉर्टकट की होगी नोट लिखने के लिए? Shift plus F2। इसके थ्रू हम नोट या कमेंट ऐड कर सकते हैं किसी भी सेल के साथ, Shift plus F2। So the correct answer is this one, very popular one, बहुत बार पूछा गया है ये क्वेश्चन। MS Excel 2019, 2021, 2016 किसी भी वर्जन के साथ पूछा जा सकता है। आंसर सेम होगा, Shift plus F2। Next, which of the following shortcut to add a new row above a given row in MS Excel 365? MS Excel 365 में एक नई रो ऐड करने के लिए, सपोज एक गिवन रो है, उसके ऊपर आपको एक नई रो ऐड करनी है, तो इसकी शॉर्टकट की क्या होगी? करेक्ट आंसर है Alt I plus R। ऐसे याद रखिए, ऊपर का मतलब हवा, हवा मतलब एयर, एयर मतलब Alt I R। तो ऊपर रो ऐड करने की जो शॉर्टकट की है वो क्या है? एयर है, मतलब Alt plus I plus R है। Next, dash is any device such as PC, printer or another server which request services or resources from a server. Dash कोई डिवाइस है जैसे पर्सनल कंप्यूटर है ना, पीसी मतलब प्रियंका चोपड़ा तो होगा नहीं, क्या होगा? पर्सनल कंप्यूटर, प्रिंटर या अन्य सर्वर जो सर्वर से सेवाओं या संसाधनों का रिक्वेस्ट यानी अनुरोध करता है, that is called. जो रिक्वेस्ट करे वो क्लाइंट, जो रिस्पॉन्स दे वो सर्वर, यानी आंसर क्या होगा रिक्वेस्ट के सेंस में? क्लाइंट, यानी option 3 is the right one. Very good. Next one, which of the following malicious program do not replicate automatically?
निम्नलिखित में से कौन सा मैलिशियस प्रोग्राम यानी negative program you can say, जो रेप्लिकेट नहीं करता, जो अपनी खुद की कॉपीज नहीं बनाता, that is called Trojan horse. तो ट्रोजन हॉर्स कभी भी रेप्लिकेट नहीं करेगा, अपनी खुद की मल्टीपल कॉपीज जनरेट नहीं करता है, that is called Trojan horse. और मैंने प्रीवियस सेशन में आपको बताया भी था कि ट्रोजन हॉर्स का काम क्या है, that pretend to be useful but actually not, जो अपने आप को यूजफुल दिखाए, प्रिटेंड करे कि मैं यूजफुल हूं लेकिन एक्चुअली में नहीं है, that is called Trojan horse. Next, adding dash to object on your slide not only control the flow of information but add interest to your presentation is called. बात हो रही है पावर पॉइंट की। पावर पॉइंट में ऐसा कौन सा ऑब्जेक्ट है जो स्लाइड पर काम करता है और कंट्रोल करता है इंफॉर्मेशन के फ्लो को, इंटरेस्ट ऐड करता है, आपकी प्रेजेंटेशन को बहुत अट्रैक्टिव बनाता है, बहुत जबरदस्त बना देता है, that is called animation. तो हम लोग प्रेजेंटेशन पर ऑब्जेक्ट्स के ऊपर क्या लगाते हैं? एनिमेशन लगाते हैं। जबकि ट्रांजिशन क्या है? स्लाइड को कैसे स्लाइड आएगी और कैसे जाएगी, इसके मूवमेंट को मेंटेन करने के लिए ट्रांजिशन का इस्तेमाल किया जाता है। So to maintain the movement of the slides, कि स्लाइड कैसे आ रही है और कैसे जा रही है, this is called transition. और किसी भी ऑब्जेक्ट पर, जैसे इमेज या टेक्स्ट पर हम क्या लगाते हैं? एनिमेशन लगाते हैं। समझ में आया? स्लाइड पर ट्रांजिशन, ऑब्जेक्ट पर एनिमेशन। ऑब्जेक्ट का मतलब we can say images, we can say text, इनमें क्या लगेगा? एनिमेशन लगेगा। Next, the resolution of a VGA screen is, VGA का मतलब होता है videographic array. Videographic array screen का रेजोल्यूशन कितना होता है? That is 640 into 480। VGA का रेजोल्यूशन काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है, you have to remember this, that is 640 into 480, यानी third is the correct one. और कभी भी हम रेजोल्यूशन को कैसे मेजर करते हैं? हॉरिजॉन्टल मैनर में मेजर करते हैं। Next, in a spreadsheet, spreadsheet में letters are used to represent, letters को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है? तो स्प्रेडशीट का मतलब MS Excel you can say, letters का मतलब कैरेक्टर्स, कैरेक्टर्स का मतलब कैरेक्टर्स का मतलब रोज, कॉलम्स, ब्लॉक, सेल या नन ऑफ these क्या होगा? बिल्कुल सही, that this is what we called columns, है ना। यहां पर आप क्या कह सकते हैं, इसको कैरेक्टर्स कह सकते हैं, अल्फाबेट कह सकते हैं, और अल्फाबेट को हमेशा कॉलम्स के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं, जबकि नंबर्स को रोज के थ्रू। तो याद रखिएगा, कभी भी लेटर्स पूछें, अल्फाबेट पूछें, कैरेक्टर्स पूछें तो आंसर क्या होगा? कॉलम्स, जैसे ABCDEFGH, और नंबर्स पूछें तो आंसर क्या होगा? Rows. Next, once the email is sent, the message is broken into pieces called. Who is known as the founder of email? Email के पापा कौन है, फाउंडर कौन है? That is mister Ray Tomlinson. और अगर ऑप्शन में रे टॉमलिंसन नहीं हुआ तो Shiva Ayyadurai is known as the founder of email. Email के जब हम बात करते हैं तो मैसेज को ब्रोक किया जाता है किसमें? पैकेट्स में, क्योंकि इंटरनेट पर जो भी मैसेज होता है उसको हम ब्रेक करते हैं पैकेट्स के फॉर्म में for its security point of view. So that is the correct one, option number 1. Next and the last question guys, बताइएगा which protocol is light weight protocol? ऐसी कौन सी प्रोटोकॉल है नेटवर्किंग में जिसको हम लाइट वेट प्रोटोकॉल बोलते हैं, हल्की फुल्की प्रोटोकॉल बोलते हैं? MQTT, HTTP, POP3, SMTP या all of these. Light weight protocol की कैटेगरी में एक ही प्रोटोकॉल आती है जो बहुत हल्की है, जो लाइट वेट में है, that is called MQTT and that stands for message queuing telemetry transport, यानी इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जाती है message queuing telemetry transport protocol, जिसका यूज IoT में किया जाता है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स में इसका इस्तेमाल किया जाता है लाइट वेट प्रोटोकॉल का, that is called MQTT। तो आउट ऑफ 40 आपने कितना स्कोर किया कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ ये है आपका क्वेश्चन ऑफ the day, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है और IBPS का one of the famous question भी आप कह सकते हैं कि MS Office 365, MS Office 2019, 2021 किस लैंग्वेज में बनाए गए, इस तरीके के क्वेश्चंस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको यहां पर बताना है कि MS Office 365 जो है, जो कि ऑनलाइन वर्जन है MS Office का, लेटेस्ट वर्जन है MS Office का, सब्सक्रिप्शन बेस्ड सर्विस है MS Office का, इसे कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखा गया?
Microsoft 365 किस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखा गया है, that you have to tell, and the options are C, C++, Java, C# या ऑल ऑफ these. क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, कमेंट करके बताइएगा। मैं आंसर इसका डिस्प्ले करूंगा आपको नेक्स्ट सेशन यानी डे 3 में। कैसा लगा आपको ये सेशन? आउट ऑफ 40 आपने कितना स्कोर किया? सेशन में कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिएगा। साथ ही साथ अगर सेशन आपको पसंद आया हो तो एक बार लाइक करिएगा, कंप्यूटर के वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब करिएगा, और साथ ही साथ अगर कंप्यूटर को बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ना चाहते हैं तो आप इस कोर्स से भी कनेक्ट कर सकते हैं, जहां पर इस कोर्स से कनेक्ट होने के बाद किसी दूसरी वीडियो, मॉक टेस्ट, PDF को देने की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि इस कोर्स में सब कुछ अवेलेबल है। PDF भी है, मॉक टेस्ट भी है, वीडियोस भी हैं, कॉन्सेप्ट भी हैं, MCQs भी हैं, वीडियोस फॉर्मेट में MCQs भी हैं। तो इसका मतलब बस इस कोर्स को लीजिए और कंप्यूटर की टेंशन से फ्री हो जाइए। कैसे ले सकते हैं? Arora Educator एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिएगा गूगल प्ले स्टोर या iOS store की मदद से, और फिर आप इस कोर्स से कनेक्ट हो सकते हैं। किसी भी कंफ्यूजन के रिगार्डिंग दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप करके भी आप डायरेक्टली हमसे अपने कंफ्यूजन को पूछ सकते हैं। That's all for today guys, बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट सेशन के साथ। Till then bye bye and take care.